तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग अभी CDP की टॉपिक वर्ज त्यारी कर रहे हैं जो कि हमारे सीटेट और अधर टीचिंग एक्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा महतुपूर्ण है आज जिस टॉपिक से हम लोग questions करने वाले हैं वो है अभी प्रिणा एवमधिकम इस टॉपिक से टोटल 140 questions हम solve करेंगे जिसको हम 3 parts में complete करेंगे तो इस वीडियो में हम motivation and learning से रिलेटेट पिछली परिक्षाओं में पूछे गए महतुपूर्ण प्रसनोतर देखेंगे पिछली वीडियो की तरह ही आपको मेरे सही उतर पे टिक करने से पहले आपके according जो उतर सही है उसे choose करना है और अपने marks भी count करने है आपको तो शुरू कर लेते हमारी आज किस वीडियो को question वो one में पूछा गये आपसे कि सीखने की प्रक्रिया में अभीप्रेणा first option ने सिख्षार्थियों को एक दिसा में सोचने की योग्य बनाती है second है सिख्षार्थियों में सीखने की प्रतिरुची का विकास करती है थर्ड, सिक्षार्थियों की अस्मरन सक्ति को पहना बनाती है और फोर्थ उप्सन है कि पिछले सीखे हुए को नए अधिकम से अलग करती है तो इन चारों ओप्सन को देखते हुए आपको ये बताना है कि सीखने की प्रक्रिया में अभी प्रेणा का क्या योगदान है ये क्वेश्चन आपका सीटे जून 2011 फर्ष्ट वेपर में पूछ जा चुका है वन का करेक्ट टैंसर होगा आपका ओप्सन बी शीखने की प्रक्रिया में अभी प्रेणा सिक्षार्थियों में सीखने की प्रती रुची का विकास करता है अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन बबर टू एक बच्चा अतीत की समान परिस्थिती में की गई अनुक्रियाओं की आधार पर नईश्थिती के प्रती अनुक्रिया करता है यह किस से सम्मंदीत है फर्स्ट ओप्शन है सीखने की प्रख्या का अभिवितिनियम सेकन सीखने का तक परता नियम फर्ड शीखने का साधृष्च्यता नियम और फोर्थ ओप्शन है सीखने का प्रिभावनियम two का correct answer होगा हमारा option c सीखने का साधृष्च्यता नियम question number 3 है आपका dash को एक अभी प्रेजित सिक्षन का संकेतक माना जाता है first option है विद्यार्थियों द्वारा प्रस्ण पूछने second है कक्षा में एकदम खामोसी third, कक्षा में अधिक्तम उपस्तिती and fourth option है सिक्षक द्वारा दिया गया उप्चारात्मक कारियर three का correct answer होगा हमारा option one, विद्यार्थियों द्वारा प्रस्ण पूछने को एक अभी प्रेजित सिक्षन का संकेतक माना जाता है next है question number four सीखने का वस सिधान्त जो पोर्णरोप से और केवल अब लोक निये व्यवहार पर आधारित है सीखने के 10 सिधान्त से संबध है जो सिधान्त पोर्णरोप से अब लोक निये व्यवहार पर आधारित है वह सीखने के व्यवहार वादी सिधान्त से संबध है option D हमारा सही होगा question number five निमनलिकित में से कौन सी विसेस्ता आंत्रिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है first option है वे चुनोती भरे कारियों को पसंद करते हैं second है ये हमेशा सफल होते है third उन्हें कारिय करने में आनन्द आता है and fourth option है वे कारिय करते समय उच्छ अस्तर की उर्जा प्रदसित करते हैं तो इन चारो options में से जो आंत्रिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं होगा वो होगा option B ये हमेशा सफल होते हैं क्योंकि ऐसा आप किसी भी आदमी के लिए नहीं कह सकते कि ये हमेशा सफल ही होगा क्योंकि हार जित साथ साथ चलती रहती है और जो सौ बार सफल होते हैं वो भी एक बार सफल हो सकते हैं अगला question देखेंगे question number 6 सामानी परिपकवन से पहले पसिक्षित करना प्राया फर्स्ट option है सामानी कॉसलो के निस्पादन के संदर्ब में बहुत लाबकारी होता है second है कुल मिलाकर हानिकारक होता है third दिर्ग कालिक दिश्टी से लाबकारी होता है and fourth option है लाबकारी हो या हानिकारक यह इस बात पर निर्भर करता है कि प्रस्टिक्षन में किस प्रेकार की विधी का प्रियोग किया गया है six का correct answer होगा हमारा option D सामानी परिपक्वन से पहले प्रस्टिक्षित करना प्राय लाबकारी हो या हानिकारक यह इस पर निर्भर करता है कि प्रस्टिक्षन में किस प्रेकार की विधी का प्रियोग किया गया है अगला question है question number seven निम्ण में से कौन सा कथन अभी प्रेणा एक प्रक्रिया के संदर में उप्योगत नहीं है फर्स्ट option ने यह व्यक्ति को लक्ष की ओर ले जाता है सेकेंड है यह व्यक्ति की सारीरिक आविसक्ताओं की संतुष्टी करता है थर्ड यह मनववे ज्यानिक आगांशा को प्राप्ति करने में सहायता करता है और फोर्थ option है यह व्यक्ति को अप्रिये स्थिती से दूर रखता है तो अभी प्रेणा एक प्रक्रिया इस संदर में इन चारो स्टेटमेंट्स में से जो सही नहीं है अगला question है आपका question no.8 उप्लब्धी अभी प्रेणा के संबंध में निम्न में से कौन सा कतन सही है फर्स्ट option है उप्लब्धी अभी प्रेणा के जीवित रहने के लिए आवस्यक है सेगें है यदि व्यक्तिगत शमताओं की संतोष्टी महत्वपोर्ण है तो उप्लब्धी अभी प्रेणा को विकास प्रेणा कहा जा सकता है थर्ड है यदी व्यक्तियों के मध्य प्रतियोगिता पर बल है तो उपलब्धी अभी प्रेरख को समाजी कभी प्रेरख कहा जा सकता है और फोर्थ ओप्सन है इनमें से सभी एट का करेक्ट टैंसर होगा हमारा ओप्सन बी उपरोक्त सभी नेक्स्ट है question number 9 प्रात्मिक विद्यालियों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बहतर मानते हैं फर्स्ट ओप्सन है वीडियो अनुरूपन सेकंड प्रदर्सन थर्ड स्वेंग के द्वारा किया गया अनुभव एन फोर्थ ओप्सन है इद में से सभी 9 का correct answer होगा हमारा option C primary level के बच्चों के लिए जो इन चारो options में से बहतर है वो है option C स्वेंग के द्वारा किया अनुभव question number 10 एक college जाने वाली लर्की ने फर्स पर कोट फेकने की आदर डाल ली है लर्की की माने उससे कहा कि कमरे से बाहर जाओ और कोट को खोटी पर टांगो लर्की अगली बार घर में प्रवेस करती है कोट को हाथ पर रख कर अलमारी की तरफ जाकर कोट को खोटी पर टांग देती है यह उदारन है 1st option है स्रिंक लागत अधिगम का 2nd उदीपन अनुक्रिया अधिगम का 3rd प्रतत्य अधिगम का 4th option है इन में से सभी 10 का correct answer होगा हमारा option 1 स्रिंक लागत अधिगम का Next है question number 11 बाह यह अभी प्रेड़ना में समावेसित किया जाएगा 1 प्रसंसा एवं दोसारोपन 2 प्रतिद्वन्दिता 3 पुरसकार एवं दंड 4 परिनाम का ग्यान options आपको कूट के माधियम से देने है 1 और 3rd 2 और 2 और 3rd 3rd option है केवल 2 और 4th option है इन में से सभी तो बाह यह अभी प्रेड़ना में किस किस को समावेसित किया जाएगा यह बताएगा 11 का correct answer होगा हमारा option D बाही अभी प्रेड़ना के रूप में प्रसंसा इवं दोसारोपन को भी देखा जाता है प्रतिद्वन्दिता को भी देखा जाता है पुरसकार और दंड को भी देखा जाता है और प्रेड़नाम का ग्यान जो है वो भी बाही अभी प्रेड़ना में सामिल है नेक्स्ट है question number 12 अधिकम को प्रिभावित करने वाला व्यक्तिकत कारक है फर्स्ट ओप्सने संचार के साधन, सेकंड सम्वयस्क समूह, थर्ड अध्यापक और फोर्थ ओप्सने परिपक्विता एवं आयो 12 का करेक्ट आंसर होगा हमारा ओप्सन दी परिपक्विता एवं आयो question number 13 अभिवरिती है first option है एक भावनात्मक प्रवर्ती जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवे ज्यानिक वस्तु के प्रती पसंदिगी या नापसंदिगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है second है एक ऐसी विसेस्ता जो व्यक्ति की योगता का परिशायक है जिसे किसी प्रदत छेत्र में विसेस्ट प्रसिक्षन ज्यान अत्वा कौसल से सीखा जाता है third है व्यक्ति की वीजबू चमता जो कि विसेस्ट प्रकार की होती है और fourth option है इन में से कोई नहीं 13 का करेक्ट आंसर होगा हमारा option one अभिवरिती एक भावात्मक प्रवर्ती है जो अनुभवों के द्वारा संगठी ठोकर किसी मनोवे ज्यानिक वस्तु के प्रती पसंदगी या फिर नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती है question number 14 क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देस ही है first option है नवीन ग्यान की खोज second सैक्षिक परिस्थीतियों में व्यभार विज्ञान का विकास third विद्याले तता कक्षा की सैक्षिक कार्ये प्रणाली में सुधार लाना and fourth option है इन में से सभी तो क्रियात्मक अनुसंधान के उद्देस्यों में कौन-कौन आते हैं ये बताईए 14 का correct answer होगा हमारा option C विद्याले तता कक्षा की सैक्षिक कार्ये प्रणाली में सुधार लाना next है question number 15 डैस को अनुप्रियरिद सिक्षन के एक संकेत के रूप में विवेशित किया जाता है first option है कक्षा में अधिक्तम उपस्तिती, second है सिक्षक द्वारा दिया गया उप्चारात्मक कारिय, third विद्यार्थियों द्वारा प्रसन पूछिना and fourth option है कक्षा में पूर्णनी रखता, 15 का correct answer होगा हमारा option C, विद्यार्थियों द्वारा प्रसन कुछने को अनुप्रियरिद सिक्षन के एक संकेत के रूप में विवेशित किया जाता है question number 16, अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रियरन फ़स्ट उप्चने सीखने वालों की स्मिर्थि को तेज बनाता है second है पुडाने अधिगम से नए अधिगम को विवेदित करता है third, एक दीसीय रूप से सोचने में सीखने वालों को प्रस्तुत करता है and fourth option है नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रूची का स्रिजन करता है 16 का correct answer होगा हमारा option D अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रियरन नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रूची का स्रिजन करता है उनको motivate करता है अगला है question number 17 स्यामपट को सिक्षन साधन सामगरी के किस समूव में उपयोग किया जा सकता है फर्स्ट ऑप्सन है स्रव्य साधन सेकेंड द्रिस्य साधन थर्ड द्रिस्य सव्य साधन और फोर्थ ऑप्सन है इन में से कोई नहीं 17 का correct answer होगा हमारा option B द्रिस्य साधन question number 18 आप देखते हैं कि एक शात्र बुद्धिमान है तो ऐसे में आप फर्स्ट ऑप्सन है उसके साथ संतुष्ट रहेंगे सेकेंड है उसे अतरिक्त ग्रेकार ये नहीं देंगे थर्ड वह जैसे अधिक प्रगती कर सके उस तरह उसे अनुप्रेरित करेंगे और फोर्थ ऑप्सन है उसकी अभिभाव को सुझित करेंगे कि वह बुद्धिमान है तो यदि आप देखते हो कि कोई शात्र जो है वो intelligent है बुद्धिमान है तो ऐसे में आप क्या करोगे इन चारों ओप्सन को देखते हुए बताईए 18 का करेक्ट आंसर होगा हमारा ओप्सन सी वह जैसे अधिक प्रगती कर सके उस तरह से उसे अनुप्रेरित करेंगे एक सिक्षक विद्याथियों को अनुप्रेरित कर सकते हैं फर्स्ट आप्सन है पुरसकार देकर सेकंड सही माग दसन कराकर फर्ड उदाहरन देकर और फोर्थ आप्सन एक अक्षा में भासन देकर 19 का करेक्ट आंसर होगा हमारा ओप्सन एक सिक्षक विद्याथियों को सही माग दसन कराकर अनुप्रेरित कर सकते हैं अगला है क्रेशन वर्ट्वेंटी एक सिक्षी का पाथी वस्तु और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रियोग करती हैं और अपने विद्याथियों से चर्चा करती हैं विद्याथि इस जानकारी को अपने पुर्व ज्यान से जोडते हैं और पोसन की संकल्पना को सीखते हैं यह उपागम डेस पर आधारित है फर्स्ट उप्सने पुर्व बलन के सिधान्त सेकेंड अधिकम के सक्रिये अनुबंधन सिधान्त थर्ड ग्यान के निर्मान और फोर्थ उप्सने अधिकम के सास्त्रिये अनुबंधन सिधान्त 20 का correct answer होगा हमारा option C ग्यान के निर्मान